तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Hindi knowledge support में। तो दोस्तों, अभी एयरफोर्स ने Sukhoi S U thirty M K I का order Indian company H E L को दिया ही था, तभी Indian Navy ने भी हथियारों के डील में दिलचस्पी दिखाई है। तो दोस्तों, यह डील चीन और पाक के बीच बढ़ते तकरार को देखते हुए किया जा रहा है। तो चलिए दोस्तों, पूरी खबर क्या है जानते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, भारत और चीन के बीच ज़मीनी सीमा पर ही टकराव की स्थिति नहीं है, बल्कि समुद्र में भी दोनों देश एक दूसरे के प्रतिद्वंदी बने हुए हैं। दोनों देशों के बीच मुकाबला Hind mahasagar क्षेत्र में है। इस बात को ध्यान में रखते हुए भारत अपनी नौसेना को मजबूत करने में लगा हुआ है। भारतीय नौसेना ने अड़सठ युद्धपोत और जहाज़ों का ऑर्डर दिया है। इनकी कुल कीमत दो लाख करोड़ रुपए है। भारत का मकसद आने वाले कुछ सालों में अपनी नौसेना को ताकतवर बनाना है। तो दोस्तों, नौसेना को एक विमानों और 130 हेलीकॉप्टरों के साथ साथ 132 युद्धपोतों को खरीदने की मंजूरी मिली है। इसके अलावा अगली पीढ़ी के कार्वेट्स, जिसे छोटे युद्धपोत कहते हैं, नौ पनडुब्बियाँ, पाँच सर्वे जहाज़ और दो बहुउद्देशीय जहाज़ों के निर्माण के लिए मंजूरी मिली है। इन्हें आने वाले सालों में तैयार किया जाएगा। भले ही नौसेना को बजट की कमी, डिकमीशनिंग और भारतीय शिपयार्ड की सुस्ती से जूझना पड़ रहा है, मगर 2030 तक नौसेना के पास 155 से 160 युद्धपोत होंगे। दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि भले ही ये संख्या बहुत अच्छी लगती है, लेकिन भारतीय नौसेना का असल मकसद 2035 तक अपने बेड़े में कम से कम 175 युद्धपोत को शामिल करने का उद्देश्य है। इसके जरिए न सिर्फ रणनीतिक बढ़त हासिल की जा सके, बल्कि Hind mahasagar क्षेत्र में अपनी पहुंच को मजबूत किया जा सके। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस मैदान बल्कि इस दौरान लड़ाकू विमानों, एयरक्राफ्ट्स, हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन की संख्या को भी बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा।
तो दोस्तों सगा।
समुद्र में चीन की तरफ से बढ़ते खतरे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। चीन की people's liberation army navy Hind mahasagar क्षेत्र और हिंद प्रशांत क्षेत्र में अपनी मौजूदा लॉजिस्टिक चुनौती को दूर करना चाहती है। वह हार्न ऑफ अफ्रीका में जिबूती, pakistan में कराची और ग्वादर में अपना बेस बना चुकी है।
माना जा रहा है कि जल्द ही चीनी नौसेना कंबोडिया के रीम में भी अपना विदेशी बेस बना लेगी। उसका मकसद हर समुद्र में अपनी पकड़ मजबूत करना है। दोस्तों, चीन तेजी से जहाज़ों को बनाने में लगा हुआ है। कहा जा रहा है कि उसके पास दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है, जिसमें 335 युद्धपोत और पनडुब्बी शामिल है। चीन ने पिछले 10 सालों में 150 युद्धपोत अपने बेड़े में शामिल किए हैं। अगले पाँच से छः सालों में चीन अपनी नौसेना में युद्धपोतों की संख्या को 550 तक पहुंचाना चाहता है। चीनी एयरक्राफ्ट कैरियर ने पहले ही Hind mahasagar में गश्त लगाना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, यह जानकारी आप सभी को कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर बताइए और ऐसी जानकारियों को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching video.